तो गाइज़ आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Jamia Millia Islamia यूनिवर्सिटी का जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको आप लोग किस प्रकार से फिल करेंगे। अगर आप लोग यूजी के किसी कोर्स में अप्लाई कर रहे हो, यानी कि ग्रेजुएशन में अप्लाई कर रहे हो या फिर मास्टर के लिए अप्लाई कर रहे हो, देन आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको किस प्रकार से फिल करना है स्टेप बाय स्टेप हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं। बट आपसे गुजारिश इतनी है कि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन जाता रहे, जो भी इन्फॉर्मेशन हो वो आप तक पहुँच सके गाइस। तो देखिए, सबसे पहले आपको करना क्या है, जामिया की ऑफिशियल website पे आना है। ऑफिशियल जो website है उसका लिंक आपकी सुविधा के लिए मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आप लोग ज़्यादा परेशान ना हो। अब देखिए, जब आप ऑफिशियल website पे आएंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको नीचे आना है और कुछ सेक्शन बने हुए हैं। जैसे एक जो सेक्शन है वो एडमिशन का है, तो आप लोग यहाँ पर ये देख सकते हो एडमिशन वाला सेक्शन है। इस पर आपको यहाँ पे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है, क्लिक है टू अप्लाई UGPG। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो आपके सामने आएगा। अब यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, एक तो जो है न्यू रजिस्ट्रेशन का है और नीचे जो है active active your account. Okay, अगर आपने पहले यानी कि पिछले साल अगर करा था, आपका हुआ नहीं था, अगर आपको उसको एक्टिव करना आपने पहले कभी बना रखा है तो उसको एक्टिव कर सकते हो, अगर नहीं करना है तो रहने दीजिए। आप ऐसा करिए कि आप एक नया अकाउंट बना लीजिए, यानी कि न्यू रजिस्ट्रेशन आप करिए। ओके, तो हम लोग क्या करते हैं, इस पर क्लिक कर देते हैं। अब देखिए, जैसे इस पर क्लिक करा तो कुछ इस तरह का जो इंटरफेस है वो आपके सामने आ गया है। मीन्स कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो कि आपसे ये पूछ रहा है, जैसे कि ओके, आपका नाम फिल करना है, मीडिया लास्ट नेम अगर आपका नहीं है तो रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको फर्स्ट वाला डालना ज़रूरी है। डेट ऑफ बर्थ जो आपकी है वो आप यहाँ पे फिल करिएगा। जो आपकी टेंथ और ट्वेल्थ में जैसे डेट ऑफ बर्थ टेंथ से ही फॉलो करी जाती है, टेंथ की जो मार्कशीट है उसमें आपकी सही होगी, फिर आपने आगे भी सही रखी है तो आप अपनी जो आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको सही फिल करना। जेंडर फिल करना है, फादर्स नेम है, मदर्स नेम है, ईमेल आईडी है और एक पासवर्ड बनाना है, फिर कंफर्म पासवर्ड यानी कि फिर से डालना है और मोबाइल नंबर और ये जो कैप्चा दिया गया है इसको नीचे फिल करना है। बस इतना ही है, बिल्कुल सिंपल है। अब यहाँ पे ध्यान क्या रखना आपको, एक तो ईमेल वाला जो सेक्शन है यानी कि जो मेल वाला आपका जो सेक्शन है उस पर आपको ध्यान रखना है, और एक आपका जो ये जो मोबाइल नंबर का जो सेक्शन है उसमें, यानी कि ये दोनों चीज़ें आपको सही डालनी है। यहाँ पे ये वेरीफाई होगा, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, आपके पास आपका जो जीमेल है उस पर एक लिंक जाएगा, उससे आपको इस अकाउंट को एक्टिव करना पड़ेगा, तब जाके जो आप फॉर्म भर पाएंगे, अदरवाइज़ फॉर्म नहीं भर पाएंगे। तो इतना जो आप करेंगे उसके बाद आपको साइनअप करना है। साइनअप करने के बाद आपको लॉगिन करना पड़ेगा। मैंने आपको बताया जैसे ही साइनअप करेंगे तो ये बोलेगा आपसे कि आपका जो जीमेल है उस पर हमने मेल करा है, एक लिंक गया है, उससे जाके अकाउंट को एक्टिवेट करिए। तो आप जैसे एक्टिवेट यहाँ पे करेंगे तो फिर आईडी लगा के फिर आप लोग लॉगिन कर लेना। ओके, तो मैं ये चीज़ें कर लेता हूँ और डायरेक्ट जो है मैं लॉगिन वाले पेज पे आ जाता हूँ। ये फटाफट कर लेता हूँ ताकि आपका टाइम बच जाए। मैंने समझा दिया आपको, बस आपको कुछ नहीं करना है, साइन अप कर लेना। ओके, सो इस, इसको मैं जल्दी से करके फिर आगे वाले पेज पे हम लोग बढ़ते हैं।
तो गाइज़ आप लोगों ने देखा कि मैंने जैसे ही वहाँ पे साइन अप करा, साइन अप करने के बाद जो है कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो आ गया है। इन्होंने ये बोला है कि जो है आपका यहाँ पे ईमेल जो है उस पर लिंक भेज दिया गया है, आप उसको जो आपका अकाउंट है उसको क्या करिए, एक्टिव करिए। ओके, तो हमने हमारे मेल पे जाके उसको एक्टिव कर दिया। तो हम लोग क्या करेंगे, सीधा आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे। ओके, यानी कि हम लोग साइन इन करेंगे। ओके, साइन इन वाले बटन पे अपने को क्लिक करना है। अब मैं ये साइन इन करके सबमिट करके और जो है इसमें साइन इन कर लेता हूँ और हम लोग मेन डैशबोर्ड पे आ जाते हैं। ओके, तो गाइज़ मैंने जो है कर लिया है लॉगिन और उसके बाद कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो आपके सामने शो करेगा। ऊपर यहाँ पे welcome to आपका जो नाम है वो शो करेगा और यहाँ पे आपको फॉर्म का रिव्यू भी दिख रहा है और आपको सबसे पहले लिखा हुआ है माई एप्लीकेशन। ओके, तो आपको क्या करना है, इसको फिल करना है, इस पर क्लिक करना है। मीन जैसे आपने क्लिक करा तो यहाँ से आपको क्या करना है, कोर्स सिलेक्ट करना है सबसे पहले। अब देखिए आपको जो भी कोर्स सिलेक्ट करना है, जैसे अगर आप यूजी के लिए कर रहे हो, पीजी के लिए कर रहे हो, लाइक मैं बैचलर यहाँ पे क्लिक करता हूँ। अब देखिए यहाँ पे यूजी के कौन कौन से कोर्स ये इस बार करवा रहे हैं वो सारे के सारे अपने को यहाँ पर दिख जाएंगे। ओके, जैसे अरेबिक है, इंग्लिश है, हिस्ट्री है। ओके, तो जिस कोर्स के लिए आपको करना है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। आ, कुछ जैसे लैंग्वेज के कोर्स है तो वो यहाँ पे जैसे कोरियन लैंग्वेज वाले स्टूडेंट है तो वो अपना यहाँ से सिलेक्ट करके ये प्रोसेस पे क्या कर देंगे, क्लिक कर देंगे। ओके, ये करने के बाद ये एड कोर्स का आ गया है। अब ये जो है अगर आप वहाँ पे बैक जाके जो है अगर दूसरा कोर्स ऐड करना आपको इस कोर्स को यानी कि अगर आप ये मैंने बीए के लिए बता दिया, अब एमए के लिए बताता हूँ मैं, मान लीजिए फिर से आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको अपना कोर्स जैसे मास्टर के लिए करो तो मास्टर सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पे जैसे क्या करना है, जैसे हम लोग पॉलिटिकल साइंस यहाँ पे लेते हैं, जैसे सपोज that कि मैं यहाँ पे एमए इन पॉलिटिकल साइंस के लिए सिलेक्ट करता हूँ। वन सेकेंड, I think आपका ऊपर होगा पॉलिटिकल साइंस, ये रहा, ठीक है। ये मैं इसको ऐड कर देता हूँ, ऐड this course हो गया, ठीक है। अब देखिए ये करने के बाद यहाँ पे कुछ स्टेप आपके सामने आ रहे हैं, आप लोग थोड़ा देख लेना। आपको एप्लीकेशन डिटेल दी गई है, फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना है, एकेडमिक डिटेल फिल करनी है, डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। ओके, और जो आपका चॉइस है वो आपको देना है और उसके बाद आपको कंफर्म करके पेमेंट करना है। तो हम लोग एक एक स्टेप पे बढ़ेंगे तभी ये जो आगे होगा। सबसे पहले हम लोग एप्लीकेशन डिटेल पे क्लिक करते हैं। एप्लीकेशन डिटेल पे कुछ चीज़ें ऑलरेडी आ चुकी है, कुछ चीज़ें अपने को फिल करनी है। जैसे यहाँ पे कैटेगरी में हम लोग डालते हैं, जैसे आपका जो भी कैटेगरी है आप डालिए, S C S T O B C general में हो तो जनरल डाल दीजिए, ठीक है, सिंपल है ये चीज़ें। यहाँ पे आपको इंडिया से हो तो इंडिया ही डालना है, ब्लड ग्रुप अगर आपको पता है तो डाल दीजिए, ठीक है, या पता कर लीजिए, डालना पड़ेगा। गार्जियंस नाम आपको यहाँ पे फिल करना है तो आप उस हिसाब से अपना फिल कर देना, ठीक है।
इमरजेंसी मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है, ओके, आपका रिलीजन यहाँ पे डालना है, तो जो भी आपका लाइक हिंदू, जो भी मुस्लिम, जो भी आपका कैटेगरी I mean वो आप अपने हिसाब से डाल दीजिए, डाल दीजिएगा I mean, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। अगर आप हो कश्मीर से तो यस, अदरवाइज़ इसमें नो, मेरे लिए ये सारी चीज़ें नो होगी। अब देखिए यहाँ पे एक तो होता है एनसीसी और एक होता है एनएसएस। अगर आप इन दोनों में से किसी में पार्टिसिपेट करें, आपकी कॉलेज में ऐसा कुछ होता था तो आप यस करिए, अदरवाइज़ आप नो करिए। फ़िलहाल मैंने यहाँ पे जो है जो आपका एनएसएस का है उसमें कर रखा था, बट फ़िलहाल इसमें मैं नो करता हूँ क्योंकि हो सकता है आगे सर्टिफिकेट मांगे। अब यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डाल देना है, ओके, और बाकी ये जो डिटेल है ये भी आपको जो है अप्लाई करनी है, इसमें भी मैं नो कर देता हूँ क्योंकि जो चीज़ आपके लिए लागू हो रही है उसमें आपको करना है, अदरवाइज़ आप उसमें नो कर सकते हो। इसमें भी हम लोग नो ही कर देते हैं क्योंकि ऐसा कुछ अपना है नहीं सीन, ठीक है। एंड इसमें आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो, वैसे ये है तो सही, लेकिन आप डाल देना इसमें आपका क्या रहता है उस हिसाब से आप डाल देना, ठीक है। ओके, इतना कर दिया है। अब उसके बाद आपको एड्रेस डालना है। देखिए एड्रेस अगर आप चाहे तो सेम एड्रेस रख सकते हो, आपको आपका परमानेंट एड्रेस भी यही है करंट वाला, तो आप डाल सकते हो सेम पे टिक करके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अपने को क्या करनी है, फिल करनी है। तो मैं इन चीज़ों को फटाफट से एक बार फिल करके आगे वाले पेज पे हम लोग आते हैं। तो गाइज़ हमने जो है फॉर्म को सारा फिल कर लिया। आपको इंतज़ार करना, हालांकि इंतज़ार तो नहीं करना पड़ा होगा क्योंकि वीडियो को यहाँ से पोस्ट कर दिया था। तो देखिए सबसे आई मीन सबसे पहला जो अपना स्टेप है, जो सबसे पहला जो स्टेप है वो एप्लीकेशन डिटेल का है, जिसमें आपको ये सारा कुछ डिटेल फिल करना है, ओके। ये सारा डिटेल फिल करने के बाद जो सेकंड स्टेप जो आपका है वो है यहाँ पे फ़ोटो एंड सिग्नेचर का है, और जो थर्ड है वो आपका एकेडमिक डिटेल का है। फ़ोटो और सिग्नेचर मैंने अपलोड कर दिया है, वो भी आपको शो नहीं करेगा, मतलब मैं नहीं करना चाहता, बाकी मैंने अपलोड कर दिया है तो आप भी अपलोड कर देना। अब देखिए यहाँ पे एकेडमिक जो डिटेल दी गई है जिसमें आपको ट्वेल्थ का फिल करना है और आपका जो ग्रेजुएशन का है वो फिल करना है, यानी कि आप मास्टर के लिए पॉलिटिकल साइंस के लिए जो है फिल कर रहे हो इसलिए। तो मैंने यहाँ पे अवेटेड कर दिया रिजल्ट, तब ये आगे डिटेल नहीं मांग रहा है क्योंकि अभी फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया इसलिए, ओके। तो आपको यहाँ पे अपना जो यूनिवर्सिटी है वो यहाँ पे फिल करना है, आपका जो भी यूनिवर्सिटी है आप अपने हिसाब से यहाँ पे फिल करिएगा, ओके। सपोज that मैं यहाँ पे बनारस हिंदू हिंदू यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करता हूँ, ओके, और पासिंग ईयर में अभी 21 हम लोग डाल देते हैं। ये हो गया। उसके बाद इसको क्या करना है, सेव। ये देखिए आप अपने हिसाब से डालना, आपने ट्वेल्थ कहाँ से करी है, आपकी स्कूल का क्या नाम है, वो सारी चीज़ें आप अपने अकॉर्डिंग फिल करना। जस्ट मैं लाइक बता रहा हूँ कैसे कैसे आपको करना है, ओके। ये फिर पूछता है कि भाई आपका सही है या नहीं है, ओके। ये हो गया। उसके बाद आपको इस पर भी क्या कर देना, सेव एंड प्रोसेस पे क्लिक कर देना। अब देखिए यहाँ पे कैटेगरी पूछ रहा है, जैसे आपसे एक कैटेगरी पहले पूछी थी ना एस सी एस टी ये पी डब्ल्यू डी जनरल वगैरह। अब देखिए यहाँ पे कुछ रिजर्वेशन होता है, जो जामिया में जो एडमिशन होता है उसमें कुछ रिजर्वेशन पॉलिसी है, तो इन सभी को रिजर्वेशन भी मिलता है अलग से। तो आपका तो इसमें कैटेगरी अगर है नहीं, अगर है तो आप डालिएगा अपने हिसाब से। मान लीजिए कि मैंने जो फॉर्म भरा है एस सी के हिसाब से, उसमें है नहीं एस सी एस टी का कैटेगरी, और ये भी रिजर्वेशन, रिजर्वेशन वाला भी नहीं है। सो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जनरल फिल कर देंगे, ठीक है। अब ये मत सोचना कि मेरा फॉर्म जनरल में चला गया, फॉर्म जनरल में नहीं गया आपका, क्योंकि आ, ये आपका अलग है, ओके। अब इस पर क्या कर देना, सेव पे क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे आपने सेव पे क्लिक करा, ये सारा डिटेल आ गया, इसीलिए मैं बोल रहा था कि फ़ोटो आपको शो नहीं करना है, मैं नहीं करवाना चाहता, ठीक है। तो ये आप क्या करना है, ये सारा आपका खुल के आ गया है, क्योंकि मुझे एग्ज़ाम देना नहीं है, मैं केवल आपको बता रहा हूँ कि कैसे कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है, ठीक है। ये सारा करके आप कंफर्म पे कर देना। कंफर्म पे करने के बाद आपको यहाँ पे जो है टू पेमेंट, मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है, और उसके बाद आप देख सकते हो अमाउंट साढ़े पाँच सौ रुपये दिख रहा है। किस मेथड से करना है, ऑनलाइन करना है, वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करके नेट बैंकिंग का दे रखा है, S B I net banking है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जिससे आपको करना है उससे कर सकते हो, यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। मुझे पेमेंट नहीं करना है, बस आपको ये बताना था कि फॉर्म आपको भरना कैसे है। आप इसको अच्छे से भरिए, कोई भी अगर आपको दिक्कत होती है तो आप फ़ोन कर सकते हो, आपके लिए कोई मनाही नहीं है। वीडियो के कमेंट बॉक्स, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिए गए हमारे, एक बार आप व्हाट्सएप पर मैसेज छोड़ देना कि सर मुझे इस सेक्शन में ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है, देन हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। ओके सो गाइज, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.